Hello everyone, I'm Jebert and you're watching sgtrader. दोस्तों आज nifty और bank nifty दोनों में एक ऑपोजिट ट्रेड सा चल रहा था। सुबह ऐसा लग रहा था कि nifty बैंक ने जो 38,500 के आगे उस आसपास यहाँ पे ट्रेड हो रहा था कि एक ब्रेकआउट का चांस है, मगर बाकी जो बैंकिंग के सपोर्ट था वो इतना नहीं था। और फिर रिज़ल्ट के बाद प्रॉफिट बुकिंग भी आया था hdfcbank में, तो उसकी वजह से bank nifty वहाँ पे एक अंडर परफॉर्म किया। और वहाँ पे आप देखोगे अगर डेली चार्ट में, ये फ्यूचर का चार्ट है, तो यहाँ पे एक आपको शूटिंग स्टार कैंडल भी देखेगा। इसका एक्टिवेशन होता है जब इसके नीचे ट्रेड करता है। अगर कल इसके ऊपर खुलता है तो यहाँ से एक फिर से एक और मूव हमें देखने को मिलता है। ऐसे कैंडल में हमेशा ओपनिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है, कहाँ पे ओपन होता है उसके हिसाब से फिर हमें ट्रेड लेना होता है। nifty में स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा होगा, हायर हाई बन रहा है और लो है वो भी यहाँ पे हायर के हाई, यहाँ पे हायर लो बन रहा है, यानी कि प्रीवियस लो से कंपेयर टू यहाँ पे हायर है हाई की हाई की तरह। ऊपर की अभी साइड देखेंगे तो 340 एंड बाद में उसके बाद चार फोर हंड्रेड के आसपास उसका एक रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है। ग्लोबल की अगर बात करते हैं तो डाउ जोन्स का अभी जो फ्यूचर है वहाँ पे 43 एंड नैस्डैक 20 पॉइंट्स फ्लैट दिखाई दे रहा है, S G X Nifty minus fourteen. Dollar index यहाँ पे 95.16 ये अच्छा है और यूएस बॉन्ड यील्ड ऊपर से थोड़ा नीचे यानी कि सिक्स सेवन पॉइंट आया हुआ है। And USD INR 74.24 ये भी यहाँ पे सेवन थ्री पॉइंट एटी से बाउंस आया है। एंड ये क्रूड, क्रूड अभी भी वही लेवल है जहाँ पे हमने फ्राइडे को देखा था 85 के आसपास। तो आज मैंने ग्रुप में यहाँ पे ये अपडेट भी किया था कि ये एक नो ट्रेड जोन है, तो आपने देखा कि पूरे दिन इसी के अंदर यहाँ पे ट्रेड होके करीबन 309 ऑन हायर साइड यहाँ पे क्लोजिंग हुआ है। तो कल इसके ऊपर यहाँ पे सस्टेन करता है तो ऊपर की साइड यहाँ पे गैप अप, यानी कि ऊपर की साइड एक और फिर से ब्रेकआउट हो सकता है। hdfcbank का जो हमारा लेवल था यहाँ पे सुबह बताया था कि 1504 पर उसके आसपास नहीं आया था, तो वहाँ से भी एक या हमें बाउंस देखने को मिला था, पर हमारा जो लेवल था वहाँ पे फिर आया नहीं था जहाँ पे मैंने बताया था कि 1541। जो अच्छा ट्रेड हुआ था वो एक अदानी में हुआ था 1877 के ऊपर। एंड लास्ट में यहाँ पे मैंने एक ये जो अपडेट भी किया था आप लोगों के कि कैसे ब्रेकआउट हुआ। दोस्तों हमेशा आपको वॉल्यूम देखने का होता है कि वॉल्यूम में वहाँ से कैसे ब्रेकआउट आता है। टाटा मोटर का हमारा दोनों टारगेट ऑलमोस्ट यहाँ पे सेकंड टारगेट भी हिट हो चुका है। दोस्तों मैंने लास्ट वीकेंड एक मेरा ग्रुप का शेयर किया था, अगर किसी को ज्वाइन होना है तो हो सकते हो, जहाँ पे मैं पोजिशनली या तो फिर हेज के साथ ऑप्शन का यहाँ पे अपडेट करता हूँ। यहाँ पे मैंने डिटेल भी आपको वीकेंड में शेयर किया था, अगर आप में से किसी को ज्वाइन होना है तो उसमें से आप डिटेल देख के ज्वाइन हो सकते हो। डेली वहाँ पे अपडेट नहीं होता है, जब सेटअप बनता है तभी मैं अपडेट करता हूँ, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों। अगर ओपन इंटरेस्ट की बात करते हैं हम दोस्तों, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है <coughs> सॉरी, ये जो लेवल था हमारा 18,000, सॉरी हमने लास्ट टाइम था हमारा जो देखने का था 18,200, तो इस लेवल पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे कॉल राइटर एग्जिट हुआ है, करीबन 18 लैक्स यहाँ पे एग्जिट हुआ है। उस दिन हमने जब देखा था तो ऑलमोस्ट सिमिलर था, वन एक कुछ था 45 लाख और दूसरा कुछ 50 लाख के आसपास था। तो पुट में अब यहाँ पे भी एग्जिट हुआ है और कॉल में भी एग्जिट हुआ है, ज़्यादा यहाँ पे कॉल में एग्जिट हमें देखने को मिल रहा है। तो ये अभी क्या करेगा कि एक अच्छा सा सपोर्ट बन के हमारे लिए काम आएगा 18,200। ऊपर की साइड हमें देखेंगे तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे ऐड हुआ है, वो है करीबन 13 लाख एंड पुट यहाँ पे हाईएस्ट ऐड हुआ है 15 लाख, क्योंकि उसका टोटल है 28 लाख। तो अभी हमारे लिए क्या होगा कि 18,300 का हमें यहाँ पे कॉल देखना है। अभी हमें यहाँ पे पुट नहीं देखना है, हमें कॉल राइटर देखना है। फिर से यहाँ, यहाँ पे अगर 49 लाख से कम होने लगता है तो हम फर्दर फिर ये नया हाई बना देगा नेक्स्ट वीक के आसपास। यहाँ पे हमें एक और अटेम्प्ट देखने को मिलेगा जो हमें 18,600 के ऊपर एक बार जा सकता है। तो कल 18,300 का कॉल पोजीशन ध्यान में रखना। bank nifty आज अंडर परफॉर्म किया था और 38,500 जो यहाँ पे उसका एक रेजिस्टेंस बन के आया हुआ, आज भी यहाँ पे दबा के शॉर्ट हुआ है करीबन 10 लाख के आसपास यहाँ पे। तो टोटल यहाँ पे हो गया 25 लाख, पुट यहाँ पे 9 लाख के करीबन है। आज भी यहाँ पे पुट ऐड हुआ है। और नीचे की साइड अगर देखते हैं तो 38,000 हमें एक अच्छा सा सपोर्ट का काम करेगा। तो 38,000 अभी भी आज भी यहाँ पे कॉल, कॉल भी ऐड हुआ है, पुट भी ऐड हुआ है। ऑलमोस्ट सिमिलर आप देखोगे क्वांटिटी में यहाँ पे ऐड हुआ है call and put. And other side हमें देखने को क्या मिलेगा कि अब नेक्स्ट टाइम जब ये ब्रेकआउट देगा 38,600 के ऊपर तो फिर हम 39,150 तक जा सकते हैं। तो अभी भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट लेवल रहेगा 38,500 nifty बैंक में।
तो अब हम देख लेते हैं डेली स्टॉक यहाँ पे क्या है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। amararaja, ये मैंने आज ऑप्शन ग्रुप में यहाँ पे इसको ट्रेड दिया था, पर हमने यहाँ पे पुट शॉर्ट किया था क्योंकि अभी दो वीक बाकी है, तो पुट शॉर्ट में थोड़ा बेनिफिट ये रहता है कि टाइम डीके की वजह से अगर वो वहाँ पे कंसोलिडेट करता है तो भी प्रॉफिट मिलता है। इसको क्या यहाँ पे आप देखोगे एक डब्ल्यू पैटर्न से यहाँ पे बन रहा था। सेकंड यहाँ पे क्या था कि इनवर्स हेड एंड शोल्डर, यहाँ पे लेफ्ट हेड और एक शोल्डर और यहाँ पे ब्रेकआउट। यहाँ पे अभी क्या होगा कि इसके आगे इतना कोई रेजिस्टेंस नहीं है, ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है जिसका यहाँ पे आ रहा है करीबन एट सिक्स हंड्रेड एंड एटी। अभी भी यहाँ पे बीस बाईस पॉइंट का चांस है, तो कल भी आप इसको 662 के ऊपर बाय करके रख सकते हो। आपका यहाँ पे पहला टारगेट होना चाहिए 674 और उसके बाद 680। bataindia कल भी हमने ये दिया था, आज भी मैं उसको कंटिन्यू कर रहा हूँ। कल हमारा लेवल था यहाँ पे इसके ऊपर बाई करने का, जहाँ से आपने देखा कि 2051 मैंने कल बताया था आपको कि अगर रिस्क ट्रेडर हो तो 2000 के ऊपर बाई करना, तो यहाँ पे आपको 2051 हाई भी दिखा। कल भी हम इसको बाय करेंगे, जैसे ही 2052 निकलता है फिर से बाय करना। यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन के आसपास आपका रेजिस्टेंस बनेगा जो है 75 से लेके 80 के आसपास। नेक्स्ट canarabank, यहाँ पे आपको क्लियर देखेगा, आपको ये लर्निंग के लिए भी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जब मार्केट फॉल हो रहा है, लोअर लो बन रहा है, यहाँ पे एमएफआई का डाइवर्जन, यहाँ पे लोअर जो लो है वो हायर लो बन रहा है। तो हायर लो में यहाँ पे हमें एक कंफर्मेशन मिलता है कि ऐसा कोई यहाँ पे शॉर्ट कंसोलिडेट होता है तो उसके ऊपर लॉन्ग बनता है, जो मार्केट ने अच्छा यहाँ पे मूव दिया। सेकंड क्या कि यहाँ पे होल्ड करने के बाद कंसोलिडेट किया इस जगह पे, कंसोलिडेट के बाद फिर से ब्रेकआउट। तो कल अगर इसके ऊपर खुलता है मार्केट, यानी कि जहाँ पे आज शुरुआत हुआ था वहीं पे ख़त्म हुआ है, कल इसको 228 के ऊपर अगर खुलता है तो हम बाय करेंगे। फिर इसका आपका जो पहला टारगेट यहाँ पे बनता है करीबन ये लेवल 234 के आसपास यहाँ पे कुछ आ रहा है। उसके बाद में 240 एंड then the last हमारा टारगेट रहेगा 240 का आसपास। तो हमें यहाँ पे एक लाइन बना देने का कि ये लेवल के ऊपर निकला तो हम इसको लॉन्ग करेंगे और क्लोजिंग मिल गया तो हम इसको फिर स्विंग ट्रेड के हिसाब से इसको कैरी करके जा सकते हैं फॉर द नेक्स्ट टारगेट यहाँ से 240 के ऊपर। और हमारा आज का स्टॉक में लास्ट है before we are moving towards our Nifty and bank nifty, hdfcbank. hdfcbank अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि एक शूटिंग स्टार कैंडल बना है विद वॉल्यूम।
पर मैं इसको ऐसे देख रहा हूँ कि अभी जब तक ये जो मेरा लेवल था यहाँ पे 1495 से लेके 1504, ये इसके नीचे अगर ब्रेक नहीं होता है तब तक मैं इसको शॉर्ट नहीं करूँगा। इंट्राडे के लिए आप कर सकते हो, अगर कल ये आज का लो ब्रेक करता है तो 1504 1500 तक भी जा सकता है। पर अगर ये कल ओपन होता है यहाँ पे 30 के ऊपर और 32 के ऊपर एक कैंडल क्लोज करता है 15 मिनट का, फिर मैं उसको लॉन्ग करूँगा, फिर से मेरा टारगेट 1545 1560 रहेगा। तो कल ओपनिंग देख के दोस्तों आप इसको ट्रेड करना। मेरा व्यू यहाँ पे अभी शॉर्ट का नहीं है। अब हम देख लेते हैं nifty bank nifty को कैसे ट्रेड करना है कल। तो ये क्या था, ये हमारा पहला कंसोलिडेशन जोन, जो हमने कहा था कि कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट मिला तो हम ऊपर जा सकते हैं। आज इसने ब्रेकआउट तो दिया, पर यहाँ पे मूव कितना मिला हमें 270 से लेके करीबन 310, जो हमारा क्या बात हुआ था उस दिन 40 टू 60 पॉइंट, तो एटलीस्ट 40 पॉइंट तो हमें यहाँ पे मिल गया है। इसने अभी क्या किया है कि फिर से इसने कंसोलिडेट यहाँ पे चालू किया है बंद करना। इसमें बुरा जब अगर कोई न्यूज़ आता है बुरा, अगर नहीं कोई आया तो ये यहाँ से कंटिन्यू ऊपर की साइड जा सकता है, नहीं तो ये एम पैटर्न भी बन, बनता हुआ दिखेगा। अगर एम पैटर्न बनता है तो आपको शॉर्ट मिलेगा ये लेवल के नीचे 260 के नीचे ही हमें शॉर्ट करना है। तो फिर वापस ये पुराना जो उसका रेंज था उसके अंदर फंस जाएगा, नीचे 140 ऊपर 270। शॉर्ट के लिए वेट करना 260, लॉन्ग के लिए कल यहाँ पे ही खुलता है और फिर से ये 320 निकालता है तो फर्दर ऊपर जा सकता है, पर इसका रेजिस्टेंस बहुत ही करीब है यहाँ पे टू थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी के आसपास। 240 के बाद यहाँ पे 350 है। अगर खुलता ही है यहाँ पे 340 तो फिर आपको यहाँ पे छोटा सा डिप मिलता है 320 बाय करना, वापस ये 380 तक जा सकता है। तो उस हिसाब से आपको बाय करना है। अगर यहाँ पे खुलता ही है यहाँ पे गैप अप तो, अगर गैप डाउन खुलता है तो फिर से आपको यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा। मानो कि यहाँ पे गैप डाउन खुलता है इस लेवल के आसपास, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट होता है, एक अप मूव आएगा, सस्टेन नहीं होगा 290 300 से, फिर आपको वहाँ पे एक शॉर्ट मिलेगा जो आपको फिर से नीचे की साइड ले जा सकता है। nifty बैंक में क्या कर रहा है कि एक जो पैरेलल ट्रेंड लाइन जो हमने बनाया था उसी के अंदर फिर से एक छोटा सा ट्रेंड लाइन बना दिया, तो मैं इसको ऊपर जो है उसको मैं रखता हूँ, नीचे वाले का एग्जिट कर देंगे क्योंकि उस ओके तो अभी हमारे लिए क्या हो जाएगा कि अगर हमें इस लाइन के ऊपर फिर से ब्रेकआउट मिला 280, 280 के बाद में ब्रेकआउट मिलता है तो आपको लॉन्ग करना है यहाँ पे। तो पहला टारगेट आपका आएगा करीबन 400 के आसपास, 380 टू 400। ऊपर जाता है 450 से वापस आता है, फिर से 400 सपोर्ट लेता है, तो फिर हमें ऐसे मूव मिलेगा। तो ऊपर के लिए आपको ऐसा ट्रेड करना है जिस हिसाब से यहाँ पे कंसोलिडेट हुआ है। अगर गैप डाउन नहीं खुलता है तो ये एक पॉसिबल है ऊपर की साइड। नीचे आपको वेट करना है, ये लेवल के नीचे ही हम अभी शॉर्ट करेंगे 38,000। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thank you, take care, bye bye.